गाइस आज हम आपके लिए एक बहुत ही खास वीडियो लेके आए हैं। इस वीडियो में हम आपको एक ऑफ़र के बारे में बताएँगे। तो इस ऑफ़र में बेसिकली क्या है, ये आपने आप लोगों ने बहुत बार रिक्वेस्ट किया था कमेंट के थ्रू, किसी ने पर्सनली भी मुझे कॉल करके एंड व्हाट्सएप में भी बताया था कि ये जो Grocery Delivery और Food Delivery के लिए जो एप्लीकेशंस आते हैं, इसका कुछ जिन लोगों के पास बजट कम रहता है, तो जिन लोगों के पास बजट कम रहता है उनके लिए कुछ एप्लीकेशन का स्कीम लाने के लिए। तो हमने क्या किया, अभी जो आ, हम आपको बताने वाले हैं ये ऑफ़र, ये 8999 रुपीज़ में आपको फुल एप्लीकेशन दिया जा रहा है सेम फीचर्स के साथ, कोई फीचर के साथ कंप्रोमाइज़ यहाँ पे नहीं हुआ है। सभी फीचर्स आपको जो पहले 14,000 में मिल रहा था वो सेम चीज़ एकदम बिल्कुल सेम, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं है। सभी फीचर के साथ आपको सिर्फ एट ट्रिपल नाइन में दिया जा रहा है अभी, ये ऑफर प्राइस है, ठीक है। तो ये ऑफर कब तक चलेगा और ये प्राइसिंग के अंदर क्या-क्या चीज़ें आपको मिलेगा, ये सब चीज़ें के बारे में हम बताएंगे। तो पहले बता देते कि ये 8999 में आपको क्या-क्या मिलता है। इसमें आपको डिलीवरी बॉय के लिए application, main application that is customer application, और आपको दिया जा रहा है सर्वर इसके साथ इंक्लूडेड है, मतलब ये फुल एक पैकेज है, इसके बाहर में आपको एक भी पैसा हमें देना नहीं है। ओके, तो ये जो प्राइसिंग है इसका मैं सेक्शन बता देता हूँ, कौन से चीज़ के लिए कितना चार्ज हम कर रहे हैं। तो सर्वर चार्ज इसके अंदर जो इंक्लूडेड है वन फोर नाइन नाइन, ठीक है, मतलब पंद्रह सौ रुपया। नेक्स्ट जो कंसोल चार्जेस है, कंसोल चार्जेस है seven sixty rupees and development charge हम जो ले रहे हैं फोर ट्रिपल नाइन, मतलब फाइव थाउजेंड रुपीज़ हम डेवलपमेंट चार्जेस ले रहे हैं। और डेली बैकअप सिस्टम के लिए four fifty rupees per year, ठीक है। और ये जो चीज़ें आपको दिए जा रहे हैं इसमें वन ईयर के लिए आपको पूरे सर्विस फ्री रहता है, कोई भी अगर दिक्कत होता है वो हम सॉर्ट आउट कर देते हैं। ओके, और नेक्स्ट जो आपको बताना है वो है जो रिन्यूअल चार्जेस, ठीक है। एक साल के बाद आपको होस्टिंग जो होता है वो आपको रिन्यू करना पड़ेगा, तो रिन्यू करने के लिए वन फोर नाइन नाइन रुपीज़ आपको देने हैं, ठीक है, रिन्यूअल के लिए। ये हो गया। और दूसरी बात जो आपसे कहना था, ये प्रोसीड्योर के बारे में बहुत लोग बार-बार पूछते हैं कि ये किस तरह से ये प्रॉपर प्रोसीड्योर के थ्रू ये एग्जीक्यूट हो सकता है, मतलब अ, पहले क्या करना पड़ेगा ये एप्लीकेशन को अ, लेने के लिए व ऑप्ट करने के लिए। तो इसमें पहले आपको डिस्क्रिप्शन में जाना है। डिस्क्रिप्शन में देखिए एक कोटेशन दिया हुआ है, कोटेशन में सभी चीज़ें डिटेल में दिया हुआ है, डेमो एप्लीकेशन का क्यूआर कोड भी दिया हुआ है, वहाँ से चेकआउट करिए आप, ठीक है। पूरा चीज़ें आप देख लीजिए, टर्म्स एंड कंडीशन को पढ़ लीजिए, उसके बाद हमें कॉन्टैक्ट करिए, ठीक है। तो कांटेक्ट करने के बाद क्या होगा, वहाँ पे जब आप कांटेक्ट करते हैं, कांटेक्ट कब कब आपको करना है, 10 बजे से 6 बजे के बीच में करना है, मंडे टू फ्राइडे। नेक्स्ट जो आप बहुत बार पूछते हैं कि एडवांस कितना पेमेंट करना होगा, तो एडवांस का अमाउंट पहले जो हम लेते थे 50% एडवांस में लेते थे, बट अभी क्या है, अभी हम 20% सिर्फ एडवांस आपसे लेंगे, मतलब एट ट्रिपल नाइन का 20% आता है eighteen hundred rupees, one eight zero zero, तो अठारह सौ रुपये आपको एडवांस में पे करने हैं। और जब आपका एप्लीकेशन playstore पर आ जाएगा, playstore पर आ जाने के बाद आपको आ, बाकी का जो पेमेंट है वो आपको देने हैं। ओके, क्लियर।
और ये नेक्स्ट क्वेश्चन जो आप लोगों ने बहुत बार पूछे है कि इसका डेवलपमेंट टाइम कितना रहता है। तो हम ये एप्लीकेशन बनाने के लिए आपसे चार दिन का टाइम लेते हैं, ठीक है। चार दिन का टाइम लेते हैं, दो दिन का चेकिंग पीरियड रहता है। चेकिंग पीरियड मतलब चार दिन जब एप्लीकेशन बन जाएगा तो आपको प्रोवाइड किया जाएगा, आप दो दिन उसको देख लेंगे तो किस तरीके से वो काम कर रहे हैं वो सभी चीज़ें आपको बता दिया जाएगा। ये चेकिंग पीरियड और इसको आ, हम जो है ट्यूटोरियल पीरियड भी बोल सकते हैं। यहाँ पे आपको बता दिया जाएगा कि आप कैसे ये एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं या ऑर्डर्स कैसे देख सकते हैं, जो है इसमें ऑफर्स कैसे डालने हैं, डिलीवरी बॉय को कैसे मैनेज करने हैं, पेमेंट को कैसे हैंडल करने हैं, तो सभी चीज़ें आपको बता दिया जाएगा ये चेकिंग पीरियड के अंदर। नेक्स्ट उसके बाद जो टाइम लगता है वो है play store verification process. Play store verification process में फाइव टू सेवन डेज का मैक्सिमम टाइम लगता है, ठीक है। ये टाइम आपको देना पड़ेगा। तो टोटल टाइम कितना हो गया, four days, two days plus five days, five to seven days. तो आप पूरा मान सकते हैं कि अप्रॉक्स पंद्रह दिन का ये फुल प्रोसेस रहता है, ठीक है। इसके आगे आपको पूरे एप्लीकेशन आपको हैंड ओवर किए जाते हैं। नेक्स्ट नेक्स्ट ये बात ये आती है कि आपको क्या क्या चीज़ें देने हैं जब आप एप्लीकेशन को बनाने के लिए हमें दे रहे हैं तो आपको क्या क्या चीज़ें देना पड़ेगा। तो आपका एक ईमेल आईडी पासवर्ड के साथ देना है जिस पे हम फायरबेस का सेटअप करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट नंबर टू, आपको ब्रांड नेम, कौन सा नाम से आप अपने एप्लीकेशन को बनाना चाहते हैं वो ब्रांड नेम आपको देना है। नेक्स्ट आता है ऐप का जो थीम आपको प्रोवाइड किया जाएगा वो थीम का कलर क्या रखना चाहते हैं वो बताना पड़ेगा और आपको लोगो देना है। लोगो का साइज five hundred twelve into five hundred twelve resolution पर पीएनजी फॉर्मेट में देना होता है। लोगो आप अगर नहीं बना पाते हैं तो आप एक काम कर सकते हैं, वो आप जो है आपको हम डिज़ाइन सजेस्ट करते हैं तो डिज़ाइन में से आप कोई एक चूज़ करके हमें कंफर्म कर सकते हैं, ठीक है। ये हो गया आप लोगों के, आप लोगों से पूछे गए बहुत सारे क्वेश्चन का आंसर। बस अभी इतना ही है। अगर आपको कोई भी दिक्कत होता है या कोई भी क्वेरी आता है मन में, कोई भी प्रश्न आता है तो आप हमें डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं, कॉल करके पूछिए या व्हाट्सएप में पूछ सकते हैं, ठीक है। तो thank you for watching this video, have a nice day.